तो आज की वीडियो में देखेंगे यह दो इजी क्वेक बंस्टिक हैस्टाइल्स चानल अप्डेट्स के लिए आप मुझे फॉलो करना इंस्टा और फेस्बुक पर उसके लिंक्स नेचे डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में दिये है लेट सी फर्स्ट बन सबसे पहले हैर कोम कीजिगा सारे टैंगल स्रिमों कीजिगा फिर आपको कोम को हात नहीं लगाना है आई मिन कोम को यूज करना नहीं बाद में और ऐसे हातों से सारे बाल गादा कीजिगा फिर वहां पे पॉनिटल डालीजिगा सेंटर प्लेस में बन अच्छा देखेगा आपको इसे डालना दर करता है यह दम नियुकश भी करना है यह कुछ बाल निकल रहे थीक़ के बाद मैं सेट करेंगे तो पूरी पूनेटेल आपको बंस्टिक के पीछे से क्यारी करनी थे तो यह चुछ है यह अब देख सते हो मैं कोशिच कर रही है जो बाल है वह बन के अं खतम नहीं होती तब तक बंस्तिक के पीछे से बाल क्यारी करना है और फिर आप जो भी आपके पिंस है बॉबी पेंस जो टाइट बॉबी पेंस होते हैं उनकी मदद से यह सिक्यूर कर लिजीगा जो एंड से उन्हें सब आप अंदर डाल दीजीगा और टक कर दीजीगा यह कुछ इस तरीके से यह वाले जो है निकले उसे मैं भी फिक्स कर दूंगी और आप यह मेरे हाथ में देख सकते हो मैंने किस तरीके की पिन यूज किया हाला कि मैंने आपको दिखाया ने सौरी बट आप देख सकते हो जो बड़ी है और ठीक वाली पिन आती है ना उसका में कुछ भी ने किया और हाँ वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेर जरू करना चानल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करके बेल बेटन जरू दबाना विल्कुल फ्री है वो हम देखेंगी सेकेंड जूडा जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला से वैसे आपको पर देखेंगे बाल कोम कर लेना है और बाद में आपको कोम का यूज करना नहीं है और सिंप्ली ऐसे आपको वनिटेल डालने है या फिर थोड़ा सा लोग भी डाल सकते हो फिर यह जो हैस्टिक है या फिर बंस्टिक है इसे आप रभापैंड के उस पार डाल दीजेगा औ और दोनों हैस्टिक का लुप भी थोड़ा बहुत अलग आता है तो यह आप देख सेक्शन है उसे आपको आपके फेस की तरफ ट्विस्ट देना है और फिर बंस्टिक के पीछे से वह क्यारी करना है यह आप देख सेखते हो पहले फॉस्ट वाला स्टैंड कीजिगा फिर सेकेंड वाला स्टैंड कीजिगा एक ही बार एक ही साथ मत कीजिगा तो यह देख सकते हो एक ही पार में ट्विस्ट लगाया है और फिर उसको राउंड राउंड मैंने घुमाया है और जो एंड से उन्हें आप पॉबी पिन की मदद से टकर दीजिगा यूपिन्स का आप यहां पर इसमाल मत कीजिए नहीं तो यह जोड़ा लूज हो जाएगा तो जो टाइट यूपिन्स आते उनका आप यूज कीजिएगा और फिर अब बार याती यह जो सेकेंड स्टैंड बचा है उसे लपैटने का या फिर रपैटने का जिस डिरेक्शन आपने फर्स टाइंड घुमाया है ना उसके अपोसित डिरेक्शन में आपको यह सकेंड स्टैंड ट्विस्ट करना है और ऐसे रोटेट करना है सेम तरीकी से कीजिए का बंस्टिक के पीछे से क्यारी कीजिए और ऐसे ट्विस्ट लगाए आपके फेस की तरफ और जो भी एंड से उसे आप पिन से टक कर दीजिए ताक यह जूड़ा अच्छे से सीक्यर हो जाए तो जूड़ा भी रेडी है बस थोड़े से इधर उदर से बाल निकले उन्हें में टक कर दूँ जोटा सा सेक्शन निकला है इसलिए मैंने यहां पे पतली वाली बावी पिन यूज की है तो यह सेकंड जूड़ा भी रेडी है और आप मुझे कॉमेंट करके बताना कि आपको फॉर्स या फिर सेकंड कौन सा जूड़ा अच्छा लगा है दोनों जूड़ा करने का स्टाइल अलग है और उनका लुक भी अलग है आप चाहे तो यहां पे देख चुते हो फॉ वीडियो की लिंक है आप चाहे तो देख सकते हो